C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की गणित की पाठ्य पुस्तक गणित का जादू दो। प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याय चौदह। इसका शीर्षक है, Aate Pakshi Jaate Pakshi, पृष्ठ 111 से पृष्ठ 123 तक। पृष्ठ 111 है। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लाल रंग के अक्षरों में इस अध्याय का शीर्षक लिखा है, Aate Pakshi Jaate Pakshi. इसके बाईं ओर अध्याय की संख्या यानी चौदह लिखा है। उसके साथ ही एक बालक का चित्र है। इस पृष्ठ पर नदी के किनारे बैठे कुछ बच्चे एक चित्र में दिखाई दे रहे हैं। नदी के अंदर और नदी के बाहर पेड़ों पर बहुत सारे पक्षी बैठे हुए हैं। उन बच्चों में से एक लड़की कह रही है, वाह, यहां पच्चीस पक्षी हैं। तभी एक लड़का कहता है, देखो, ऊपर देखो, कुछ नए पक्षी आ रहे हैं। पृष्ठ 112 है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर एक बालक का चित्र दिखाया गया है। वो कह रहा है, चलो अपने कार्ड का इस्तेमाल कर उन्हें गिनते हैं। उस बालक के चित्र के ठीक दाईं ओर आकाश में उड़ते हुए पीले रंग के कुछ पक्षी एक चित्र के माध्यम से दिखाए गए हैं। इस पृष्ठ पर इसके नीचे कुछ बच्चों का चित्र दिखाया गया है। वो उन पक्षियों को देखकर कह रहे हैं, हम्म, एक दस का कार्ड पक्षियों के इस पूरे झुंड के लिए। इसी तरह इस पृष्ठ पर दाईं ओर बीच में सफेद रंग के पक्षी आकाश में उड़ते हुए नजर आ रहे हैं। उन्हें देखकर बाईं ओर दिखाए गए एक चित्र में एक लड़का कह रहा है, और छह एक के कार्ड पक्षियों के इस झुंड के लिए। इस पृष्ठ पर नीचे दाईं ओर एक लड़का कह रहा है, तो ये हो गए सोलह पक्षी।
और इसी के साथ इस चित्र में बिल्कुल बीच में पीले रंग का दस का एक कार्ड जो वर्गाकार है, उसके अलावा उसके चारों ओर त्रिभुज के आकार में एक को दर्शाते हुए छह कार्ड दिखाए गए हैं। इन कार्ड का रंग नीला है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे नीचे बच्चे एक झुंड में बैठे हुए हैं और वे कह रहे हैं, पर ये आए कहाँ से? इस पृष्ठ पर सबसे नीचे हरे रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। ये एक अच्छा मौका हो सकता है बच्चों को प्रवासी पक्षियों के बारे में बताने का, जो दूर दराज के इलाकों से आते हैं। वे किस पैटर्न पर उड़ते हैं, उसे पहचानने के लिए बच्चों को प्रेरित करें। पृष्ठ 113 है। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लिखा है 25 पक्षी और आ गए। अब कुल कितने पक्षी हैं, इसे जानने के लिए 25 और 16 को जोड़ते हैं। 25 जमा 16 के लिए हम लिखते हैं 10 के लिए पीले रंग का एक वर्गाकार कार्ड और एक के लिए नीले रंग का त्रिभुज के आकार का कार्ड। इसके नीचे बाईं ओर जमा का चिन्ह दिखाया गया है और 10 के नीचे पहले पीले बक्से में एक लिखा गया है और एक के नीचे पहले नीले बक्से में छह लिखा गया है। इसी प्रकार दस के नीचे दूसरे पीले बक्से में दो लिखा गया है, यानी दो कार्ड, और एक के नीचे दूसरे नीले बक्से में पाँच लिखा गया है, यानी पाँच पक्षी। इसके ठीक साथ एक कार्ड में दस पक्षियों को दर्शाने वाले तीन पीले रंग के वर्गाकार कार्ड रखे गए हैं। इसी प्रकार एक पक्षी को दर्शाने वाले त्रिभुज के आकार के नीले रंग के ग्यारह कार्ड रखे गए हैं।
इस तालिका के नीचे पीले रंग और आसमानी रंग के बक्सों को खाली छोड़ा गया है। इन बक्सों को भरें। इसके नीचे एक और तालिका दी गई है। इस तालिका में सबसे ऊपर दस पक्षियों को दर्शाने वाला एक पीले रंग के कार्ड का चिन्ह दिखाया गया है। इसी प्रकार एक पक्षी को दर्शाने वाला नीले रंग का एक त्रिभुजाकार चिन्ह दिखाया गया है। इसके नीचे बाईं ओर जमा का चिन्ह बनाया गया है। तालिका में सबसे ऊपर बाईं ओर पीले रंग के बक्से में एक बड़ा एक और छोटा एक लिखा गया है। उसके ठीक नीचे दूसरे पीले रंग के बक्से में दो लिखा गया है। इसी प्रकार दाईं ओर ऊपर आसमानी रंग के बक्से में छह लिखा गया है। उसके नीचे दूसरे बक्से में पाँच लिखा गया है। इसके ठीक साथ में दस पक्षियों को दर्शाने वाले चार पीले रंग के कार्ड दिखाए गए हैं और उसके ठीक साथ में दाहिनी ओर एक पक्षी को दर्शाने वाले त्रिभुजाकार सात कार्ड दिखाए गए हैं और उसके साथ ही एक और नीले रंग का एक कार्ड दिखाया गया है। जो सात कार्ड एक साथ दिखाए गए हैं, उन पर कांटे का निशान लगा दिया गया है और चिन्ह के माध्यम से यह दर्शाया गया है कि उन्हें पीले रंग के कार्ड में शामिल कर दिया गया है। इसके ठीक दाहिनी ओर एक पक्षी का चित्र है जो कह रहा है, सब एक को इकट्ठा रखने पर हमें ग्यारह एक मिलते हैं। दस एक एक दस बनाते हैं और हमारे पास एक बच जाता है। इस तालिका में सबसे नीचे बाईं ओर पीले रंग के बक्से को खाली छोड़ा गया है और दाहिनी ओर नीले रंग के बक्से में एक लिखा गया है। इस खाली बक्से को भरें।
इस पृष्ठ पर सबसे नीचे तीसरी तालिका दिखाई गई है, जिसमें सबसे ऊपर दस का एक कार्ड दिखाया गया है। इसी तरह उसके दाहिनी ओर नीले रंग के त्रिभुज में एक का कार्ड दिखाया गया है। इस तालिका के बाईं ओर जमा का चिन्ह दिखाया गया है। इस तालिका में बाईं ओर सबसे ऊपर बड़ा एक और छोटा एक लिखा गया है। इसके ठीक दाहिनी ओर आसमानी रंग के बक्से में छह लिखा गया है। दस कार्ड के नीचे दूसरे बक्से में दो लिखा गया है और एक वाले कार्ड के नीचे दूसरे बक्से में पाँच लिखा गया है। इसके साथ दाहिनी ओर दस दस के चार कार्ड दिखाए गए हैं और उसके साथ एक का एक कार्ड ही दिखाया गया है। इसके दाहिनी ओर एक पक्षी चित्र के माध्यम से यह कहता हुआ दिखाया गया है, सब दस को मिलाकर हमारे पास चार दस होते हैं। इस तालिका में सबसे नीचे पीले रंग के बक्से में लिखा है चार और आसमानी रंग के बक्से में लिखा है एक। इसके नीचे लिखा है, इसलिए पक्षियों की कुल संख्या इकतालीस है। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। पाठ आठ में बच्चों ने टोकन कार्ड बनाए होंगे। उन्हीं टोकन कार्ड का इस्तेमाल लिखित रूप में हिसाब करने के पहले कीजिए। पृष्ठ 114 है। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर बाईं ओर नारंगी रंग के अक्षरों में लिखा है, कितने सारस और हंस हैं। इसके ठीक नीचे कुछ बच्चों का एक चित्र दिखाया गया है। उनमें से एक लड़की कह रही है, यहाँ इकतीस सारस और उनतालीस हंस हैं। इसके ठीक दाईं ओर नीचे एक बालक का चित्र दिखाया गया है। वो बालक कह रहा है, चलो पता लगाएँ कि वहाँ कितने सारस और हंस हैं।
इसके नीचे लिखा है, इसी तरह हम सारस और हंसों की कुल संख्या को गिनेंगे। इसके नीचे एक तालिका दिखाई गई है। इसके बाईं ओर लिखा है हंसों की संख्या, उसके नीचे लिखा है सारसों की संख्या और जमा का चिन्ह दिखाया गया है। इस तालिका के ऊपर दस के एक कार्ड का चिन्ह और एक के एक कार्ड का चिन्ह दिखाया गया है। इसके नीचे पीले रंग के बक्से में दस वाले कार्ड के नीचे लिखा है तीन। आसमानी रंग के बक्से में नीले कार्ड के नीचे लिखा है नौ। इसी तरह पीले रंग के बक्से में दस वाले कार्ड के नीचे दूसरे कॉलम में लिखा है तीन और इसके साथ दाहिनी ओर बने बक्से में लिखा है एक और इसके दाहिनी ओर दस दस के छह कार्ड दिखाए गए हैं और एक एक के दस कार्ड दिखाए गए हैं। इसके नीचे एक और पक्षी का चित्र दिखाया गया है। चित्र में वो पक्षी कह रहा है, इसे बिना लिखे भी करने की कोशिश करो। पृष्ठ पर सबसे नीचे लिखा है, सारसों तथा हंसों की कुल संख्या रिक्त स्थान है। रिक्त स्थान को भरें। पृष्ठ 115 है। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर पक्षियों के चार झुंड चित्र के माध्यम से दिखाए गए हैं। उसके नीचे लिखा है, एक दिन सुबह सूरज ने देखा कि सत्तर पक्षियों में से केवल 26 पक्षी ही बचे हैं, बाकी पक्षी चले गए। कितने पक्षी चले गए? इसके नीचे एक तालिका दिखाई गई है। तालिका के बाईं ओर घटा का चिन्ह बना है। तालिका के ऊपर दस और एक के कार्ड का चिन्ह दिखाया गया है। दस के कार्ड के चिन्ह के नीचे पहले पीले रंग के बक्से में लिखा है सात, एक के कार्ड के चिन्ह के नीचे पहले आसमानी रंग के बक्से में लिखा है शून्य। इसी तरह दस के कार्ड के नीचे बने दूसरे बक्से में लिखा है दो और एक के कार्ड के नीचे बने दूसरे बक्से में लिखा है छह। इसके दाहिनी ओर दस दस के नौ कार्ड दिखाए गए हैं और इसी तरह एक एक के छह कार्ड दिखाए गए हैं।
इसके नीचे पीले रंग के और नीले रंग के बक्से को खाली छोड़ा गया है और उसके नीचे एक रिक्त स्थान दिया गया है, जिसके साथ में लिखा है, पक्षी चले गए। इस रिक्त स्थान को भरें। इस पृष्ठ पर दाईं ओर सबसे नीचे एक पिता व पुत्र का चित्र दिखाया गया है। इस चित्र में पीछे पक्षियों को जाते हुए दिखाया गया है। पिता अपने पुत्र से कह रहे हैं, सूरज उदास मत हो, वे अगले साल ज़रूर वापस आएँगे। पृष्ठ 116 है। अभ्यास का समय। एक क्रिकेट मैच में राहुल ने 23 रन और धोनी ने उनहत्तर रन बनाए। कुल मिलाकर कितने रन बनाए? इसके नीचे एक तालिका दी गई है, जिसमें सबसे ऊपर 10 के कार्ड का चिन्ह और एक के कार्ड का चिन्ह दिखाया गया है। 10 के कार्ड के चिन्ह के नीचे पहले पीले बक्से में दो, इसी तरह एक के कार्ड के चिन्ह के नीचे पहले नीले बक्से में तीन, फिर दस के कार्ड के नीचे दूसरे पीले बक्से में छह और एक के कार्ड के नीचे दूसरे नीले बक्से में नौ लिखा गया है। इस तालिका में बाईं ओर जमा का चिन्ह बनाया गया है। इस तालिका में सबसे नीचे बने दोनों बक्सों को खाली छोड़ा गया है। इस तालिका के दाईं ओर एक चित्र दिखाया गया है जिसमें क्रिकेट के मैच को दर्शाया गया है। इस मैच में दो बल्लेबाज दिखाए गए हैं और कुछ दर्शक पीछे खड़े हुए दिखाई दे रही हैं। दाईं ओर स्कोर बोर्ड लगा है, जिसमें खिलाड़ी का नाम व कुल रन शीर्षक के रूप में लिखे हैं और खिलाड़ी के नाम के नीचे राहुल का नाम लिखा है और राहुल के नाम के सामने उसने जितने रन बनाए हैं वो लिखे हैं, यानी तेईस। इसी तरह धोनी उनहत्तर रन। इस चित्र के नीचे एक प्रश्न पूछा गया है। कुल खाली स्थान रन बनाए गए। इस खाली स्थान को भरें।
इसके नीचे लिखा है, एक मेले में देमा ने 48 शॉल बेचे। अगले दिन उसने सत्रह शॉल और बेचे। कुल मिलाकर उसने कितने शॉल बेचे? इसके नीचे एक तालिका दिखाई गई है। इस तालिका में सबसे ऊपर बाईं ओर पीले रंग के बक्से में दस के कार्ड का चिन्ह और दाईं ओर नीले रंग के बक्से में एक के कार्ड का चिन्ह दिखाया गया है। और इसके नीचे के तीनों बक्से खाली छोड़े गए हैं। इन खाली बक्सों को भरें। इसके दाईं ओर लिखा गया है, देमा ने कुल खाली स्थान शॉल बेचे। इस खाली स्थान को भरें। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे लिखा है, बुन्नू खरगोश एक सप्ताह में उनतीस गाजर खाता है। उसका दोस्त मुन्नू खरगोश सप्ताह में बयालीस गाजर खाता है। कौन ज़्यादा गाजर खाता है और कितनी? इसके नीचे एक तालिका दी गई है। इस तालिका में सबसे ऊपर पीले रंग के बक्से में दस के कार्ड का चिन्ह दिखाया गया है। उसके दाईं ओर सबसे ऊपर एक के कार्ड का नीला चिन्ह दिखाया गया है। इसके नीचे बने हुए तीनों कॉलम खाली छोड़े गए हैं। इन्हें भरें। इस तालिका के दाईं ओर बुन्नू और मुन्नू खरगोश का चित्र दिखाया गया है। वो दोनों गाजर खा रहे हैं। इसके नीचे आपसे एक प्रश्न पूछा गया है। खाली स्थान खरगोश, खाली स्थान गाजर ज़्यादा खाता है। इन रिक्त स्थानों को भरें। पृष्ठ 117 है। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लिखा है, नेहा उनतीस साल की है। उसकी माँ अट्ठावन साल की है। नेहा की माँ उससे कितनी बड़ी है? इसके ठीक नीचे एक तालिका दी गई है, जिसमें सबसे ऊपर पीले रंग के बक्से में दस के कार्ड का पीला चिन्ह दर्शाया गया है। इसी तरह उसके दाईं ओर एक के कार्ड का नीला चिन्ह दर्शाया गया है।
इस तालिका में नीचे दिए गए सभी बक्से खाली छोड़े गए हैं। इन बक्सों को भरें। इस तालिका के दाईं ओर लिखा गया है, मां नेहा से खाली स्थान साल बड़ी हैं। इस खाली स्थान को भरें। इस पृष्ठ पर नीचे एक पक्षी का चित्र दिखाया गया है। उसके ठीक सामने लिखा है, हल निकालो। इसके नीचे कुछ प्रश्न लिखे गए हैं। पहले प्रश्न में बाईं ओर जमा का चिन्ह लगा है और इसके दाईं ओर दो संख्याएँ लिखी गई हैं। ऊपर 24 व नीचे 17 है। इन दोनों को जोड़कर इनके योग को नीचे दिए गए खाली बक्सों में भरें। इससे अगले प्रश्न में पहले घटा का चिन्ह लगाया गया है, यानी इन दोनों संख्याओं में से बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को आपको घटाना है। ऊपर लिखी गई संख्या है बत्तीस और उसके नीचे लिखा गया है सत्ताईस। तो बत्तीस में से सत्ताईस को घटाकर जो शेष आता है उसे आप नीचे दिए गए खाली बक्सों में भरें। इससे अगले प्रश्न में पहले जमा का चिन्ह लगाया गया है, यानी आगे लिखी गई दोनों संख्याओं को आपको जोड़ना है। ऊपर लिखा गया है अड़सठ व नीचे लिखा गया है तेरह। इन दोनों को जोड़ें और उत्तर नीचे दिए गए दोनों खाली बक्सों में भरें। इसी प्रकार इसके साथ वाले प्रश्न में भी जमा का चिन्ह लिखा गया है। ऊपर लिखी गई संख्या है 19 और नीचे लिखी गई संख्या है उनतालीस। इन दोनों को जोड़ें और उत्तर नीचे दिए गए खाली बक्सों में भरें। इसी प्रकार इसके नीचे बाईं ओर पूछे गए प्रश्न में पहले जमा का चिन्ह लगा है और उसके साथ दो संख्याएँ लिखी गई हैं। पहली संख्या में लिखा गया है पाँच और चार यानी चौवन। उसके नीचे लिखी गई संख्या में आप देख सकते हैं लिखा गया है चार व तीन तैंतालीस। इन दोनों को जोड़ें और उत्तर नीचे दिए गए खाली बक्सों में भरें। इसके साथ वाले प्रश्न में पहले घटा का चिन्ह लगाया गया है।
इसमें ऊपर लिखा गया है सात व तीन यानी तिहत्तर और इसके नीचे लिखा गया है पाँच व नौ यानी उनसठ। तो तिहत्तर में से उनसठ को घटाएँ और उत्तर नीचे दिए गए खाली बक्सों में भरें। इसके साथ वाले प्रश्न में जो दाईं ओर दिया गया है, घटा का चिन्ह लगाया गया है, ऊपर लिखा गया है अस्सी और उसके नीचे लिखा गया है सड़सठ और उसके नीचे के दोनों बक्से खाली छोड़े गए हैं तो 80 में से सड़सठ को घटाकर उत्तर नीचे दिए गए खाली बक्सों में भरें। इसके दाहिनी ओर पूछे गए प्रश्न में घटा का चिन्ह लगाया गया है। ऊपर लिखी गई संख्या है चार व तीन तैंतालीस, उसके नीचे लिखी गई संख्या है दो व सात सत्ताईस। तो तैंतालीस में से सत्ताईस को घटाकर उत्तर नीचे दिए गए दोनों खाली बक्सों में भरें। इसी तरह सबसे नीचे वाली पंक्ति में बाईं ओर पहले प्रश्न में घटा का चिन्ह लगा है और ऊपर लिखा है तीन व नौ उनतालीस और उसके नीचे लिखा है दो व पाँच पच्चीस। उनतालीस में से पच्चीस को घटाएँ और उत्तर नीचे दिए गए खाली बक्सों में भरें। इसके साथ वाले प्रश्न में जमा का चिन्ह लगाया गया है, ऊपर लिखा गया है अड़तालीस और उसके नीचे लिखा गया है अड़तीस। इन दोनों संख्याओं को जोड़कर उत्तर नीचे दिए गए खाली बक्सों में भरें। इसके साथ वाले प्रश्न में घटा का चिन्ह लगाया गया है, ऊपर लिखा गया है नौ व चार चौरानवे, उसके नीचे लिखा गया है आठ व सात सत्तासी। तो चौरानवे में से सत्तासी को घटाएँ और उत्तर नीचे दिए गए दोनों खाली बक्सों में भरें। इसी प्रकार दाईं ओर सबसे नीचे दिए गए प्रश्न में घटा का चिन्ह लगा है, ऊपर लिखा है सात व छह छिहत्तर, उसके नीचे लिखा है दो व आठ अट्ठाईस, तो छिहत्तर में से अट्ठाईस को घटाएँ और उत्तर नीचे दिए गए दोनों खाली बक्सों में भरें। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे हरे रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। अभ्यास के लिए इसी तरह के अन्य उदाहरण दिए जा सकते हैं। पृष्ठ 118 इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर नारंगी रंग के अक्षरों में लिखा है, सही बस में बैठो।
इसके नीचे तीन स्कूल बसों का चित्र दिखाया गया है। बाईं ओर खड़ी हुई बस पे बस नंबर लिखा है उनचास, बीच में खड़ी हुई बस पे बस नंबर लिखा है पचहत्तर और दाईं ओर खड़ी हुई बस में बस नंबर लिखा है सड़सठ। बच्चे इन बसों में चढ़ रहे हैं। बस का कंडक्टर बच्चों को कह रहा है, हर कार्ड पर हल करके बस का नंबर पता लगाओ। कार्ड को बस के नंबर से मिलाओ और पता लगाओ कौन किस बस में बैठेगा। कंडक्टर के ठीक बाईं ओर एक बालिका ने एक तख्ती अपने हाथ में पकड़ी हुई है। उस तख्ती पर सबसे ऊपर लिखा है कार्ड नंबर, उसके नीचे लिखा है सत्ताईस, फिर जमा बाईस और उत्तर के रूप में नीले रंग के अक्षरों में लिखा है उनचास। और इस तख्ती में जो उत्तर दिया गया है इसे एक तीर के निशान के माध्यम से बस नंबर उनचास तक जोड़ा गया है। यानी ये लड़की बस नंबर उनचास में बैठेगी। इसी प्रकार कुछ और बच्चों ने भी अपने हाथों में तख्तियाँ पकड़ी हुई हैं। बाईं ओर चश्मा पहने एक लड़की है जिसने हरे रंग की कमीज पहनी हुई है। उसके हाथ में भी एक तख्ती है। उस पे लिखा है कार्ड नंबर, उसके नीचे लिखा है 48 और फिर 19 और 19 के बाईं ओर लिखा है जमा, यानी 48 और 19 को जोड़ें और जो उत्तर आता है उसे नीचे तख्ती पर लिखें और अपनी बस का नंबर पता लगाएँ। इस लड़की के चित्र के ठीक साथ दाईं ओर एक लड़के का चित्र है जिसने सलेटी रंग की कमीज पहनी है। उसके हाथ में भी एक तख्ती है। उस पर लिखा है कार्ड नंबर, उसके नीचे लिखा है अट्ठासी और उसके नीचे घटा का चिन्ह और फिर 21, यानी 88 में से 21 को घटाओ और उत्तर पाओ, यानी अपनी बस का नंबर पाओ। इसके ठीक दाईं ओर एक लड़की का चित्र है जिसके हाथ में एक तख्ती है, उस पर लिखा है कार्ड नंबर, जिसके नीचे लिखा है सैंतालीस, फिर जमा 28। इन दोनों संख्याओं को जोड़ें और उत्तर नीचे लिखें व अपनी बस का नंबर प्राप्त करें।
बीच में नीचे एक मुस्कुराते हुए बच्चे का चित्र है जिसके हाथ में एक तख्ती है। बाईं ओर बने हुए इस चित्र में तख्ती पर लिखा है, कार्ड नंबर नीचे तिरानवे, फिर घटा का चिन्ह और अट्ठारह, यानी तिरानवे में से अट्ठारह को घटाएँ और उत्तर रेखा के नीचे लिखें और अपनी बस का नंबर प्राप्त करें। इसके ठीक दाईं ओर हरे रंग की कमीज पहने हुए व चश्मा लगाए हुए एक बच्चे ने एक तख्ती उठा रखी है, जिस पर लिखा है कार्ड नंबर, नीचे लिखा है सैंतीस, फिर जमा बारह है। लाइन के नीचे इन दोनों संख्याओं को जोड़कर उत्तर लिखें व बस का नंबर प्राप्त करें। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे बाईं ओर एक लड़की का चित्र है जिसने लाल रंग का रिबन पहन रखा है। उसके हाथ में भी एक तख्ती है जिस पर लिखा है कार्ड नंबर, उसके नीचे लिखा है अड़तीस, फिर जमा सैंतीस। इन दोनों संख्याओं को जोड़ें, वो उत्तर लिखें और अपनी बस का नंबर प्राप्त करें। इसके ठीक दाईं ओर बीच में एक और बच्चे का चित्र है जिसके हाथ में भी तख्ती है। उस पर लिखा है कार्ड नंबर, उसके नीचे लिखा है 25, फिर बाईं ओर नीचे लिखा है जमा और उसके ठीक साथ में लिखा है 24। इन दोनों संख्याओं को जोड़ें और उनका योग लाइन के नीचे लिखें और अपनी बस का नंबर प्राप्त करें। इसके ठीक दाईं ओर यानी इस पृष्ठ पर सबसे नीचे दाईं ओर एक और बच्चे का चित्र है। उसके हाथ में भी तख्ती है। उस पर लिखा है कार्ड नंबर, उसके नीचे निन्यानवे, उसके नीचे बाईं ओर घटा का चिन्ह और फिर उसके सामने बत्तीस लिखा है, यानी निन्यानवे में से बत्तीस को घटाएँ और उत्तर लाइन के नीचे लिखें और अपनी बस का नंबर पाएँ। पृष्ठ 119। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर बस के कंडक्टर का चित्र दिखाया गया है। वो कह रहा है, अब तुम दिए गए बस नंबरों के लिए कोई दो संख्याएँ लिखकर दो-दो कार्ड बनाओ। कंडक्टर के ठीक नीचे पीले रंग की तख्ती पर लिखा है घटा और उसके नीचे लिखा है उनचास। इसके ठीक दाईं ओर बनी हुई तख्ती पर लिखा है जमा और उसके नीचे लाइन के नीचे लिखा है पचहत्तर। इसी प्रकार बाईं ओर बीच में बनी हुई तख्ती पर लिखा है जमा, फिर लाइन खींची गई है और उसके नीचे लिखा है सड़सठ। और इसके ठीक दाईं ओर बनी हुई तख्ती पर लिखा है घटा और फिर लाइन खींची गई है, उसके नीचे लिखा है सड़सठ। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे नीचे तख्ती पर लिखा है जमा, फिर लाइन खींची गई है और उसके नीचे लिखा है पचहत्तर। इस पृष्ठ पर दाईं ओर सबसे नीचे तख्ती पर लिखा है जमा, फिर लाइन खींची गई है और उसके नीचे लिखा है उनचास। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे बादामी रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। इस प्रकार के और अभ्यास बच्चों द्वारा करवाए जा सकते हैं ताकि बच्चे ये समझ सकें कि किस प्रकार दो अलग-अलग युग्मों को जोड़ने और घटाने से एक संख्या बन सकती है। पृष्ठ 120। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर नारंगी रंग के अक्षरों में लिखा है काटम काट। इसके ठीक नीचे एक बच्चे का चित्र बनाया गया है जिसके सामने कुछ बक्से बने हुए हैं। वो कह रहा है, आहा, आज हम काटम काट खेल अपने टीचर के साथ खेलेंगे। इसके ठीक दाईं ओर एक लड़की का चित्र बनाया गया है। उसके सामने भी कुछ बक्से बने हुए हैं जिनमें वो संख्याएँ लिख रही है। वो कह रही है, दस से पचास के बीच में कोई भी संख्याएँ सोचो, उन संख्याओं को खानों में लिखो, किसी संख्या को दोहराओ मत। उस लड़की के बाईं ओर नीचे टीचर का चित्र दिखाया गया है। वो कह रही हैं, ये संख्या तुम 27 और 12 को जोड़कर पाओगे। दाईं ओर बने हुए चित्र में वो लड़की फिर दिखाई गई है। वो अपने सामने बने हुए बक्सों में एक संख्या लिख रही है। वो कह रही है, सत्ताईस जमा दस बराबर सैंतीस और दो जोड़ें तो होगा उनतालीस। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे बादामी रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। शिक्षकों के लिए निर्देश। अभिभावक बच्चों को ये खेल खेलने में सहायता करें। उन्हें 10 से 50 के बीच की संख्याएँ खानों में लिखने को कहें। फिर जोड़ के सवाल जैसे 18 जमा चार बोलें। धीरे-धीरे बड़ी जोड़ करवाएँ। वे बच्चों से संख्याओं को बुलवा भी सकते हैं और खुद संख्या काट सकते हैं। बाद में इसी तरह के खेल घटाने के लिए भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। पृष्ठ 121। इस पृष्ठ पर बाईं ओर सबसे ऊपर टीचर का चित्र दिखाया गया है। वो दाईं ओर बैठी लड़की से कह रही हैं, चलो उनतालीस पर कांटा लगाओ। जो सबसे पहले सारी संख्याएँ काट लेगा वही जीतेगा। दाईं ओर बने हुए चित्र में लड़की अपने सामने रखे हुए बक्सों में लिखी हुई संख्याओं में उनतालीस पर कांटा लगाते हुए दिखाई दे रही है। नीचे लिखा है, अपने टीचर या दोस्त से दो संख्याएँ बोलने को कहो, जिन्हें आप जोड़ें और इस खेल को आगे बढ़ाओ। इसके नीचे नारंगी रंग के अक्षर में लिखा है, चकाचक टोली। और इसके नीचे एक पार्क में कुछ बच्चे सफ़ाई करते हुए नज़र आ रहे हैं। दो बालिकाओं के हाथ में झाड़ू है, एक बालक के हाथ में एक बोरा है व एक बालक के हाथ में कचरे की टोकरी है। उनके ठीक सामने कचरे का डिब्बा भी बना हुआ है।
पीछे एक व्यक्ति कुछ काम करता हुआ नज़र आ रहा है। चित्र के नीचे लिखा है, चकाचक शब्द का मतलब है साफ़ और चमकता हुआ। चकाचक टोली बच्चों के समूह का नाम है जो अपने पार्क को साफ़ करने के लिए काम करते हैं। पृष्ठ 122 इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लिखा है, श्रेया रुपए का हिसाब अपनी डायरी में लिखती है। श्रेया की मदद इस बात का पता लगाने में करो कि महीने के अंत में उसके पास कितना पैसा बचा। इसके नीचे श्रेया की डायरी के एक पन्ने का चित्र दिखाया गया है। उस पर सबसे ऊपर लिखा है, डायरी। उसके नीचे लिखा है, अक्टूबर। उसके नीचे लिखा है, अक्टूबर तीन। साठ रुपए जमा हुए। अक्टूबर सात, अट्ठारह रुपए की झाड़ू खरीदी। अक्टूबर बारह, पच्चीस रुपए में फिनाइल की बोतल खरीदी। अक्टूबर पच्चीस, सत्ताईस रुपए बनाए गए कार्ड बेचकर जमा हुए। इसके नीचे लिखा है, कुल जमा किए रिक्त स्थान रुपए। उसके नीचे लिखा है, कुल खर्च किए रिक्त स्थान रुपए। सबसे नीचे लिखा है, अक्टूबर के अंत में कुल बचे रिक्त स्थान रुपए। इन रिक्त स्थानों को भरें। पृष्ठ 123 इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर लिखा है, चकाचक टोली के बच्चों ने पार्क में पेड़ों की संख्या गिनी। इसके नीचे एक तालिका दी गई है, जिसमें सबसे ऊपर शीर्षक के रूप में बाईं ओर लिखा है पेड़, उसके दाईं ओर लिखा गया है संख्या। पेड़ शीर्षक के नीचे दिखाए गए पेड़ के चित्र के ठीक सामने संख्या वाले कॉलम के नीचे लिखा है नब्बे। इसी प्रकार पेड़ शीर्षक के नीचे दूसरे खाने में दिखाए गए चित्र के सामने लिखा है पचहत्तर। तीसरे पेड़ के सामने लिखा है बयासी। चौथे खाने में दिखाए गए पेड़ के सामने लिखा है अड़सठ और पाँचवें खाने में दिखाए गए पेड़ के सामने लिखा है चौरानवे। इसके नीचे लिखा है, ऊँचे पेड़ छोटे पेड़ से ज़्यादा हैं।
ये पेड़ कितने ज़्यादा हैं? रिक्त स्थान को भरें। उस पेड़ का चित्र बनाओ जिनकी संख्या सबसे कम है। उस पेड़ का चित्र बनाओ जिसकी संख्या सबसे ज़्यादा है। बच्चों ने छोटे पेड़ की संख्या सौ करने के लिए कुछ और पेड़ लगाए। बताओ कि उन्होंने कितने पेड़ और लगाए। रिक्त स्थान को भरें। इसी के साथ पंद्रह अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय चौदह यहाँ समाप्त हुआ।
वाचक बाबला कोचर। तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो। निर्माण सहयोग रुचि शर्मा। निर्देशन व निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.